आज मैं आपके साथ ऐसी मिठाई की रेसिपी शेयर करूँ, करूँगी जो कि मिनटों में बनके तैयार होगी और उसमें कुछ ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स भी नहीं लगेंगे। उसके लिए हमें लेना है एक खोपरा ले लीजिए या फिर आप नारियल का बुरादा आता है, डेसिकेटेड कोकोनट आता है, उसी को यूज में ले लीजिए, या फिर आपके पास खोपरा रखा हो सूखा उसको कद्दूकस करके और उसको भी यूज में ले सकते हैं। मैंने यहाँ लिया है दो कप नारियल का बुरादा ले लिया है और उसी कप से एक कप मैंने लिया है दूध। मैं आपको परफेक्ट मेजरमेंट बताऊंगी, इसके लिए आप मेरी वीडियो को रेगुलर देखना एंड तक। और जो जिस कप से मैंने दूध लिया था उसी का आधा कप मैंने इसमें चीनी डाला है। जितना दूध लेना है उसी का आधा कप हमें चीनी डालनी है। और उसके जो दूध मैंने जिस कप से दूध लिया था और उसके दो कप मैंने नारियल का बुरादा लिया है। इसको परफेक्ट मेजरमेंट से बनाएंगे तो मिठाई बहुत ही अच्छी बनेगी। और दूध को इस तरह से हमें चीनी और दूध को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, जब तक कि चीनी घुल नहीं जाती जब तक उसको चलाते रहना है। बिल्कुल पानी जैसा दूध हो जाएगा तब हमें तीन चम्मच हमें इसमें मिल्क पाउडर डालना है। मिल्क पाउडर ऑप्शनल है, आप डालना चाहो तो डाल सकते हैं या फिर दूध की मलाई भी इसमें डाल सकते हैं। मैंने इसमें तीन चम्मच डाला है मिल्क पाउडर और इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है, आप देख सकते हैं। और अब मैंने नारियल का बुरादा जो लिया था दो कप, उसको मैंने डाल दिया है और इसको भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। आप चाहो तो इसमें केसर भी डाल सकते हैं, केसर का दूध भी डाल सकते हैं। और इसको हम इस तरह से अच्छी तरह चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। और इस मिठाई को बनाने में हमें कुछ ज़्यादा देर टाइम भी नहीं लगता है, मिनटों में बनके तैयार होती है और हम बच्चों को घर पे ही इस तरह से मीठा बना के खिला सकते हैं। और मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा फूड कलर, कलर के लिए, क्योंकि ये हम हलवाई जैसी बना रहे हैं तो इसमें कलर के लिए मैंने फूड कलर डाला है। आप इसमें केसर भी डाल सकते हैं। मैंने इसमें फूड कलर डाल दिया है जिससे कि एकदम येलो कलर की मिठाई बनके तैयार होगी। और आप देख सकते हैं कि ये इस ये भी कलर हमारे पूरी मिठाई में मिल चुका है और पूरी येलो कलर की हो गई है। और हमारा नारियल का बुरादा जो हमने डाला था ये पूरा सूख कर इस तरह से फ्लेम में आ गया है, बर्फ़ी जमाने के फ्लेम में हमारे आ गया है। और इसको हम अच्छी तरह से चला लेंगे और अब एक प्लेट तैयार कर लेंगे। आपके पास जो भी प्लेट हो उस पर घी लगा के इस तरह से तैयार कर लें। और इसमें भी हम मैंने डाला है एक चम्मच घी, जिससे कि इसमें शाइनिंग भी अच्छी आ जाएगी और ये चिपकेगा भी नहीं। मैंने इसमें ज़्यादा घी नहीं डाला है, सिर्फ और सिर्फ एक चम्मच घी डाला है। और आप देख सकते हैं कि इसकी इसमें अच्छी तरह शाइनिंग आ जाएगी और जो कढ़ाई में थोड़ा बहुत चिपक रहा था वो भी नहीं चिपकेगा। इसको भी मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी इस तरह से। आप देख सकते हैं कि ये बहुत ही अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। और अब हम इसे प्लेट में निकालने की तैयारी कर लेते हैं।
अब हम इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। इस तरह से सभी को हम प्लेट में निकाल लेंगे। आप चाहो तो थोड़ी बड़ी प्लेट भी ले सकते हैं या फिर बर्फ़ी बनाने की ट्रे जो आती है, जमाने की ट्रे जो आती है, उसको भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ नॉर्मल प्लेट ली है, उसी में मैं इसको जमाऊँगी और इस तरह से मैं सारे को हटा लूँगी और अच्छी तरह से इसको जमा देना है। हाथ से जमा दीजिए या फिर कोई चम्मच की सहायता से इस तरह से हम इसको जमा देंगे। और ये मैंने जमा दिया है और अब इस पर मैं थोड़ा सा डेकोरेशन के लिए ऊपर से केसर डाल रही हूँ। आप कुछ भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं, काजू, बादाम, कुछ भी इसके ऊपर आप डाल सकते हैं। मैंने थोड़ी सी केसर डाली है और आपको अब मैं इसको पीसेस में कट कर लूँगी। थोड़ी देर ठंडा होने के बाद में इसको कट करें। ये मिठाई ऐसी है कि बिल्कुल सॉफ्ट है, मुंह में घुल जाएगी एकदम जाते ही, इतनी टेस्टी बनेगी। आप एक बार इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा, बहुत ही यमी बनती है। और आप इस तरह से पीसेस में कट कर लेंगे इसको और आप किसी को भी सर्व करेंगे तो आप कोई ये कहेगा ही नहीं कि ये घर पे बनाई है और बहुत ही अच्छी बनती हैं। और आप इसको ताज़ा नारियल से भी बना सकते हैं। मैंने इनको थोड़े से गुलाब की पत्तियों से डेकोरेट किया है और दिखने में ये बहुत ही अच्छी लग रही थी। आप इस तरह से किसी भी मेहमान के पास में इस तरह से सर्व कर सकते हैं डेकोरेट करके। और आप ये रेसिपी एक बार ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इस टाइम त्यौहार आ रहे हैं, तीज आएगी और राखी आएगी, आप ये रेसिपी घर पे बना सकते हैं, मिठाई घर पे बना सकते हैं त्यौहार पे। और रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा।